सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी लोग। सो, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हेल्पफुल होने वाली है अगर आप लोग Redmi Note 9 Pro Max device है ना वो यहाँ पर यूज़ करते हो, क्योंकि फाइनली यहाँ पर जो MIUI 13 और Android 12 का जो अपडेट है ना वो यहाँ पर पब्लिकली रिलीज हो चुका है। मतलब कि सभी यूजर है उनके लिए अपडेट है ना वो रिलीज हो चुका है। तो क्या इस अपडेट के अंदर आप लोगों को नई फीचर है ना वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, कौन कौन से नए चेंजेस हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, और अगर आप लोगों को ये अपडेट करना चाहिए तो आप लोगों को यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है वो तो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। इसके बारे में भी आज की इस वीडियो में कंप्लीट आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो वीडियो को यहाँ पर पूरा देखते रहिए। वीडियो अगर आपको यह पसंद आ रही है तो आपको वीडियो को अभी लाइक कर लेना है, बाद में आप लोग यहाँ पर भूल जाओगे। और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार यहाँ पर विजिट कर रहे हो तो इसको आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पर प्रेस कर लेना है, ताकि फ्यूचर में और कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगा तो आप लोगों को वीडियो सबसे पहले यहीं पे देखने को मिल जाएगी। Redmi Note 9 Pro Max device के लिए अपडेट है वो यहाँ पर रिलीज हो चुका है, ये तो एक अच्छी बात है, लेकिन साथ में एक बैड न्यूज है ना वो भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आगे, सो उसका यहाँ पर वेट करना। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस अपडेट के बारे में। सो MIUI 13 का MIUI 13.0.1.0 का अपडेट है ना वो रिलीज किया गया किया गया है और I N मतलब कि इंडिया के अंदर अपडेट है ना वो रिलीज हो चुका है। और अपडेट की जो टोटल साइज है वो आप लोगों को मिल जाती है 2.6 GB, तो काफी एक बड़ी साइज का अपडेट है ना वहां पर रिलीज किया गया है Redmi Note 9 Pro Max device के लिए। बात कर लेते हैं अपडेट के अंदर कौन कौन से नए चेंजेस है ना वो यहाँ पर किए गए हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग यहाँ पर जैसा कि देख तो सिस्टम के अंदर आप लोगों को चेंज लोग है वो यहाँ पर मिल जाता है कि ये जो अपडेट है वो Android 12 के स्टेबल अपडेट के साथ में आप लोगों को देखने को मिलता है। और इस अपडेट के अंदर आप लोगों को अगस्त 2022 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच का अपडेट है ना वहां पर प्रोवाइड किया गया है। तो अगस्त को वैसे लेटेस्ट तो नहीं कह सकते क्योंकि दो मंथ ओल्ड सिक्योरिटी पैच का जो अपडेट है वहां पर प्रोवाइड किया गया है Xiaomi की ओर से। अगर अक्टूबर का अपडेट है ना वहां पर आ जाता सो काफी यहाँ पर अच्छी बात होगी। अब ये लोग क्या करेंगे, जैसे कि अभी अपडेट आ चुका है अक्टूबर मंथ के अंदर, अब ये चार पांच मंथ और लगाएंगे और उसके बाद में जो सिक्योरिटी पैच का अपडेट है वो और भी ज्यादा यहाँ पर ओल्ड हो जाएगा। तो ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। बात कर लेते हैं फर्स्ट चेंज के बारे में। तो यहाँ पर जो आप लोगों को MIUI 13 का कंट्रोल सेंटर है वो फाइनली यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिसका जो लुक है ना वो आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस तरीके का यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपके डिवाइस के अंदर जो रैम है ना वो यहाँ पर सिक्स जीबी है तो, तो आप लोग कुछ इस तरीके का कंट्रोल सेंटर है उसको यहाँ पर यूज कर पाओगे, जिसके अंदर आपको लोगों को ये जो बैकग्राउंड ब्लर है ना वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे कि मेरा वॉलपेपर है इसके अंदर ब्लू कलर ज्यादा है, सो आप लोगों को जो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर है इसके अंदर blue colour plus yellow colour ये जो नजर आ रहा है ना बैकग्राउंड ब्लर वो आप लोगों को फोर जीबी वेरिएंट है उसके अंदर देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपके पास में Redmi Note 9 Pro Max device है और उसकी रैम है वो यहाँ पर फोर जीबी है तो यहाँ पर ये वाला कंट्रोल सेंटर है वो तो यहाँ पर मिलेगा, लेकिन ये जो बैकग्राउंड ब्लर है वो नहीं मिलेगा। एक ग्रीन कलर का ग्रे कलर का आप लोग कह सकते हो कंट्रोल सेंटर है ना वहां पर प्रोवाइड किया गया है है Xiaomi की तरफ से। तो ये भी आप लोगों को एक छोटी सी बुरी बात है ना वो यहाँ पर देखने को मिलती है फोर जी बी वेरिएंट के साथ में। बात कर लेते हैं गाइस और कुछ नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए सिंपली आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्वाइप करना है। अब यहाँ पर जो नए वॉलपेपर है वहाँ पर फाइनली ऐड कर दिए गए हैं इस अपडेट के अंदर। इसको एक्सेस करने के लिए सिंपली आपको अपने डिवाइस के अंदर थीम एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है, प्रोफाइल को ओपन करना है और वॉलपेपर को यहाँ पर ओपन करना है। अब जिन लोगों ने यहाँ पर थीम एप्लीकेशन का जो लेटेस्ट अपडेट है वो पहले यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया था, उन सभी को तो ये वाले वॉलपेपर है वहां पर पहले मिल गए थे, और जिन लोगों ने यहाँ पर इंस्टॉल नहीं किया था उनको इस अपडेट के साथ में ये सारे वॉलपेपर है ना वहां पर प्रोवाइड किए गए हैं। सो इनका लुक भी आप लोग जैसा कि देख सकते हो, और ये वाला वॉलपेपर है वो काफी लोगों को यहाँ पर पसंद आता है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में जो कि आपको मिलेगा सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर। सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद में जाना है आपको यहाँ पर स्पेशल फीचर के अंदर। स्पेशल फीचर के अंदर जाने के बाद में एक छोटा सा चेंज है ना वो यहाँ पर ये देखने को मिलता है साइड बार। तो ये कौन सा फीचर है इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। साइड बार का जो फीचर है ना वो इस अपडेट के अंदर इनेबल किया गया है। इसकी पोजीशन है वो आप लोग लेफ्ट राइट रख सकते हो। यहाँ पर आप, आप लोगों को एक छोटी सी लाइन है ना वो विजिबल हो रही होगी। अगर आपको कुछ इस तरीके से इसको स्वाइप करोगे तो जितने भी जो एप्लीकेशन है आपके डिवाइस के अंदर वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी, और किसी पे भी आप लोग वन टैप करने के बाद में उसको एज ए फ्लोटिंग विंडो है उसकी तरह यहाँ पर यूज कर सकते हो। जैसे कि Telegram को मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ, इसकी साइज है वो आप लोग और भी यहाँ पर छोटी कर सकते हो, इसकी साइज आप लोग बड़ी कर सकते हो, पूरी फुल स्क्रीन के अंदर आप लोग इसको एक्सपेंड कर सकते हो। और जब भी आपका जो यहाँ पर काम है ना वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, आप लोग कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पर क्लोज भी कर सकते हो। तो ये भी एक छोटा सा फीचर है ना वो इस अपडेट के अंदर ऐड किया गया है। अब बहुत सारे यूजर को ये वाला फीचर है वहां पर मिला है और कुछ यूजर को यहाँ पर ये वाला फीचर है ना वो देखने देखने को नहीं मिला है। अगर आपके डिवाइस के अंदर ये वाला फीचर आ गया है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, ताकि बाकी जो यूजर है ना उनके यहाँ पर हेल्प हो जाए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस अपडेट के अंदर बग्स है ना वहां पर कौन कौन से देखने को मिलते हैं। सो MIUI 13 और Android 12 का अपडेट है वो काफी ज्यादा एक स्मूथ अपडेट है ना वहां पर प्रोवाइड किया गया है इस डिवाइस के लिए। और एक बात मैं यहाँ पर भूल जाऊं उससे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि Redmi Note 9 Pro Max जो डिवाइस है ना इसके लिए एक बुरी बात है ना वो यहाँ पर देखने को मिलती है। सो वो बात यह है कि MIUI 13 और Android 12 update है वो इसका लास्ट अपडेट होने वाला है। मतलब कि जैसे फ्यूचर में MIUI 14 और Android 13 का अपडेट आएगा तो वो आप लोगों को Redmi Note 9 Pro Max device के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। ये एक लास्ट अपडेट है ना वो यहाँ पर अब रिलीज करा दिया गया है Xiaomi की तरफ से। अगर आपके डिवाइस के अंदर अपडेट है वो अभी भी आप लोगों को देखने को नहीं मिला है तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। आज कल परसों इन तीन दिन के अंदर अपडेट है वो कभी भी यहाँ पर रिलीज हो सकता है। और जैसे ही अपडेट है ना वो यहाँ पर रिलीज होगा, एक दो मिनट के बाद में मैं आपके साथ में न्यूज है ना वो इस Telegram चैनल के अंदर शेयर कर दूंगा। सो इसको आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना है, हाईली हाईली रिकमेंडेड है। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर बग्स है ना वो इस अपडेट के अंदर मिले हैं या फिर नहीं। तो बहुत सारे यूजर हैं जो कि मेरे से Telegram पे यहाँ पर बात करते हैं, इंस्टाग्राम पे बात कर, करते हैं और उन लोगों ने बताया कि अपडेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, कोई बड़ी प्रॉब्लम है ना वो यहाँ पर देखने को नहीं मिली है Redmi Note 9 Pro Max device के अंदर। सो आप लोग अपडेट करना चाहते हो सो कर लेना। बहुत सारे यूजर को अपडेट के अंदर कोई भी प्रॉब्लम है ना वो यहाँ पर देखने को नहीं मिली है। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, मेरे से आप लोग पर्सनली बात करना चाहते हो सो आपको लिंक आपको इधर साइड में दिख जाएगा मेरे इंस्टाग्राम हैंडल का, वहां पर जाके आप लोग मेरे से पर्सनली यहां पर बात कर सकते हो। तो गाइज यही न्यूज़ है ना, यही इस अपडेट के बारे में आप लोगों को बताना था कि अपडेट है वो रिलीज हो चुका है, क्या कुछ आप लोगों को नया मिल जाता है और बग्स है वो यहाँ पर मिलते हैं या फिर नहीं। तो वीडियो अगर आप लोगों को ये पसंद आई तो आप लोगों को वीडियो को लाइक कर लेना है और चैनल पे अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो इसको आप लोगों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना है। Telegram को ज्वाइन नहीं किया है तो इसको आपको ज्वाइन कर लेना है। अगर आप लोगों को ये वाला वॉलपेपर है वो यहाँ पर पसंद आया तो इसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। Telegram को ओपन करके यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है सहेज वॉलपेपर, आपको मेरा ये वाला Telegram चैनल मिल जाएगा, यहाँ पर आपको वॉलपेपर भी मिल जाएगा। तो गाइज आज की वीडियो बस इतना ही, मैं मिलता हूं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।